सो अभिषेक जी, एक बार फिर से आपका दी अरुण पंडित शो में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला पॉडकास्ट किया था लग तकरीबन पाँच महीने पहले, एक मिलियन व्यूज़ आ गए उसमें। उसमें हमने हिस्ट्री डिस्कस करी थी और दूसरे में मिस्ट्री डिस्कस करी थी। तो आपके आपकी कहानियाँ लोगों को बड़ी पसंद हैं, ठीक है।
जी।
आपके सूत्रों का पता भी लगाया जा रहा है, पर आपने मुझे तो मना कर दिया बताने से, ठीक है।
जी।
आज के पॉडकास्ट का थीम क्या रखना है?
History plus mystery of billionaires करते हैं।
सो बिलियनर्स की बात आई है तो आजकल जब हम ये पॉडकास्ट शूट कर रहे हैं तो भारत के एक छोटे से शहर में बहुत बड़ी सी शादी हो रही है।
जी।
सो अंबानी जी की प्री वेडिंग हो रही है, शादी भी नहीं प्री वेडिंग हो रही है, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो दो चार दिन तक तो ऐसे लग रहा था कि सब लोग जामनगर में ही है, इंडिया पूरा।
<laughs> जी।
तो उसमें क्या मिस्ट्री है?
सबसे पहले समझते हैं कि जितनी चीज़ें आप रईसों के देखते हो वो कुछ नहीं, एक पीआर स्टंट होता है।
हम्म।
शुरुआत के तौर पे बताएं, अब आप बोलोगे इतना पीआर करने की क्या ज़रूरत है भैया, हज़ार करोड़ रुपए खर्च करे जा रहे हैं, बड़े बड़े लोगों को आके नचवाया जा रहा है, रिहाना ताई आ रही है वो नाच रही हैं, फिर उसके बाद आप एकॉन ताऊ को लेके आ रहे हो, नचा रहे हो, स्मैक दैट करवा रहे हो, क्यों?
हम्म। हम्म।
सिंपल सा आप एक चीज़ समझिए, आज से कुछ महीने पहले चलते हैं, एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा था। इनके सुपुत्र जो थे वो मिठाई बांट रहे थे, एक वृद्ध इंसान आते हैं, वो उनके पैर छूते हैं और उस समय पे वो बिल्कुल इस तरह से हाथ रख के अरे कोई नहीं ऐसे करके एक अलग एटीट्यूड दिखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद काफ़ी सारे जगह पर ये चर्चाएं हुई हैं, काफ़ी सारे बड़े-बड़े नेटवर्क्स में चर्चा हुई थी कि भाई साहब ये किस प्रकार के विचारधाराएं हैं, हमारे देश के one of the most richest person और उनके घर पे अगर इस तरह के आचार विचार देखे जाए तो कैसा रहेगा। इससे पहले आ, आ, मैंने शायद पहले भी आपके पॉडकास्ट पे हिंट देने की कोशिश करी है, एक हादसा हुआ था जिसमें कहा जाता है कि रातों रात अखबारों से उस हादसे के टिप्पणियां हटा दी गई हैं, जो लोग कमेंट्स में गेस करेंगे। एस्टन मार्टिन मैंने कह दिया है, बस इससे ज़्यादा मैं नहीं कहूँगा। तो पॉइंट ये था कि अचानक से क्या होता है, आप इस चीज़ को ऐसा समझिए, आने वाले समय में उस कंपनी का बागडोर कौन संभालेगा, क्योंकि एक व्यक्ति किसी न किसी समय पे रिटायरमेंट लेंगे, बच्चों को संभालना है, बच्चों की इमेज अगर अच्छे से नहीं बनेगी तो कैसे चलेगा।
हम्म।
तो पहली चीज़ है, ये पीआर एक्टिविटी खतरनाक से होती है। इसको अगर कुछ लोगों ने नोटिस किया होगा, बहुत कम लोग करते हैं, तो कुछ कुछ पोस्ट जहाँ पर खुल के स्टार्टिंग से ये चीज़ करी जा रही थी, उसमें ऊपर गलती से प्रमोटेड लिखा हुआ था, स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ था।
हम्म।
बाद में शायद बोला गया था कि ये हटा दो, इसके लिए डबल पैसे शायद मिले होंगे, हमको नहीं पता। तो इस तरह से चीज़ हुई। तो पहली चीज़ तो हो गई पीआर। पीआर को काफ़ी स्ट्रैटेजिकली किया गया है। सबको लगता है कि अरे ये तो फालतू का खर्च कर लिया है। सबसे पहली चीज़ ये देखिए, अगर एक व्यक्ति अपने नेटवर्थ का केवल 0.1% खर्च करता है शादी में तो उसने कुछ नहीं किया। एग्जैक्टली वही चीज़ अंबानी साहब ने करी है।
हम्म।
वहीं पर एक आम आदमी क्या करता है, अपने पूरी जमा पूंजी का 40% खर्च कर देता है, 50%, और कुछ लोग तो पूरा ब्याज में करते हैं।
हम्म।
तो ये हो गया दूसरी चीज़। तीसरी चीज़, इसका बिजनेस एंगल समझिए। रिहाना जी को क्यों बुलाया गया यहाँ पे? रिहाना जी को इसलिए बुलाया गया क्योंकि रिहाना जी का जो कॉस्मेटिक ब्रांड है उसके इंडियन वर्जन में इन्वेस्टमेंट है रिलायंस का।
एकॉन को क्यों बुलाया गया? एकॉन इतना बड़ा ग्लोबल स्टार है कि भैया जब एकॉन को इधर बुला लिया मतलब ये किसी को भी बुला सकते हैं। Rihanna was the same person जिनने बहुत गलत तरीके से हमारे देश के फार्मर प्रोटेस्ट पे कुछ टिप्पणियां करी थी और उसी व्यक्ति को इन्होंने अपने इशारों पे नचा दिया। तीसरी चीज़, आप देखा होगा कि इनके बेटे सपुत्र जब भी मिल रहे हैं बड़े बड़े लोगों से तो उनकी घड़ी बार बार फ्लैश करवाई जा रही है। पता नहीं अचानक से मीडिया उनकी घड़ी क्यों पकड़ रही है। एक अठारह करोड़ की घड़ी है, एक दस करोड़ की घड़ी है। पहली चीज़ें दिखाया जा रहा है we have power, बड़े बड़े लोग भी हमारे सामने झुक रहे हैं।
Okay.
Well, this looks comfortable.
Good. It's good to have you. Glad you're, you're, you're comfortable.
Ray, thank you for writing this book. I can't tell you how much I enjoy this. This, uh,
करोड़ की घड़ी है। पहली चीज़ें दिखाया जा रहा है we have power, बड़े बड़े लोग भी हमारे सामने झुक रहे हैं। आप देखोगे माइक्रोसॉफ्ट, उसके बाद ब्लैक रॉक जिसके बारे में हमने डिस्कस किया हुआ है, जेपी मॉर्गन, सारे बड़े बड़े इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशंस के सीईओ यहाँ पर आए हुए हैं।
हम्म।
ये वो कंपनीज है जिनके साथ या तो फॉर एग्जांपल आप सोच रहे होगे भैया ब्लैक रॉक को बुलाने की क्या ज़रूरत है, जियो फाइनेंस कंपनी का नाम आपने सुना होगा, उनके साथ इनका एक मर्जर की बात चल रही है, ये दोनों साथ में मिलकर म्यूचुअल फंड लाने वाले, सोचिए वो कितना बड़ा हो सकता है।
हम्म।
तो पॉइंट ये है कि आम आदमी के लिए लग रहा है कि ये केवल खर्चे कर दिए, ये कर दिए। इसको अगर बिजनेस के टर्म्स में देखा जाए तो ये एक्सपेंस शीट में जाता है, उसका डिडक्शन ले लिया जाता है।
हम्म।
अगर इसको नेटवर्क के हिस्से दिखाया जाए तो दिखाया जाता है हम पावरफुल कितने हैं। और अगर एक और इंटरेस्टिंग इंसान इनकी शादी में आए थे, अंबानी की शादी में जो सबसे इंटरेस्टिंग इंसान आए थे वो थे गौतम अडानी।
हम्म।
लोग ये सोच के दंग हो गए थे कि भाई साहब इतना भाईचारा, क्योंकि सब तो बाहर यही माहौल बना के रखते हैं, सबसे बड़े कॉम्पिटिटर्स हैं, तो ये कैसे हो गया?
हम्म।
Because लोगों को शायद ये चीज़ नहीं पता कि जब हिंडनबर्ग का रिपोर्ट आया हुआ था, जिसके बारे में हमने अगेन एक पार्ट पर चर्चा करी हुई है, हिंडनबर्ग का जब रिपोर्ट आया था, जब पूरी तरीके से अडानी के शेयर्स गिर रहे थे, उस समय पे सबसे बड़ा स्टेक किसने उठाया था, जाके चेक कीजिए और कमेंट्स में बताइएगा। ऑल्दो मैंने इस चीज़ में बता दिया है, बट सबसे ज़्यादा लोएस्ट लेवल पे अब वो पब्लिक फायरिंग पे आपको दिख जाएगी उस समय पे कौन उठा रहा था। तो भाई साहब आप लोगों के लिए ये तू तू मैं मैं वाली फाइट होती है, इन लोगों के लिए it is business. तो यही बिजनेस के चक्कर में ये सारी चीज़ें होती हैं। तो अरुण जी एक चीज़ समझिए कि ये बिलियनर्स का पूरा गेम ही अलग चलता है। एंड because आपने शादियों की बात करी तो मैं एक फैक्ट बताना चाहता हूँ जो थोड़ा विवादित हो सकता है, लेकिन मैं चाहता हूँ आपके जितने लोग देख रहे हैं वो मेरे को अगर प्रूव कर सकते हैं कमेंट्स में रॉन्ग प्रूव कर दें, ठीक है।
हम्म।
Modern day billionaires are not happy with their relationships. Hindi में अगर कहूँ, सबसे ज़्यादा मॉडर्न डे बिलियनर्स का डाइवोर्स होता ही होता है और ये इतिहास गवाह है। आप पूछोगे कैसे? मैं इतिहास के विद ड्यू रिस्पेक्ट, मेरे को सारे बिलियनर्स के लिए रिस्पेक्ट है क्योंकि उनने जो उखाड़ा है वो बहुत लोग नहीं कर सकते in their life time.
Hmm.
But let's talk about the facts. आप बोलोगे अरे तू विदेशियों के साथ कंपेयर मत कर भारत, तो मैं भारत से शुरू करता हूँ फिर विदेशियों पे जाता हूँ ना, चलेगा?
तो भारत से अगर मैं शुरू करता हूँ, भारत के अगर बिलियनर की बात करें, निखिल कामत जी जो सेल्फ मेड बिलियनर हैं, ज़ेरोधा के को फाउंडर हैं, वो खुद डाइवोर्स फाइल कर चुके हैं। Kunal Shah ji, again inspiration for so many people, CRED आपने नाम सुना ही होगा, उसके मालिक, he has filed for divorce, kind of same.
हम्म हम्म।
तो आप बोलोगे चलो ठीक है, इंडिया के तुमने बता दिया, बाहर के बता दो। बाहर भाई रिचेस्ट लोगों की बात करते हैं, जेफ बेजोस, ये तो चर्चे पे ही थे, डाइवोर्स ही हैं। उसके बाद आप बोलोगे बिल गेट्स, बिल गेट्स ने भी फाइनली डाइवोर्स ही है। आप बोलोगे अरे ये सब तो चलता है। आप बॉलीवुड में जाके झाँक के देखिए ना, आपको क्या दिख रहा है? ऋतिक रोशन, किसी ने सोचा था बचपन का प्यार कहते थे, but still file for divorce. मैं यहाँ पर ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई खुश है कि उदास है, मैं सिंपल सा कह रहा हूँ डाइवोर्स है। अब आप सोच रहे हो कि क्यों? सिंपल सी बात है, एक बिलियनर का माइंडसेट इतना ज़्यादा ओपन रहता है, इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड रहता है मॉडर्न डे बिलियनर का, कि उसके पास उतना समय नहीं होता कि वो रिलेशनशिप को समय दे पाए। और इसी चक्कर में कुछ ना कुछ तो सैक्रिफाइस करना पड़ता है, दे सैक्रिफाइस रिलेशनशिप्स।
सो विदेश की बात कर ली हमने, मैरिजेस की बात कर ली, कोई शेयर मार्केट में ऐसी कहानी हो जो नई हो?
हाँ, तो अच्छा, एक ऐसा किस्सा है जो शायद आप लोगों के ऑडियंसेस को नहीं पता होगा, लेकिन उनको लिए होमवर्क तो है। ये लोग अब खुद जाएंगे, सर्च करेंगे ये व्यक्ति का नाम।
शेयर मार्केट में ऐसी कहानी हो जो नई हो?
हाँ, तो अच्छा, एक ऐसा किस्सा है जो शायद आप लोगों के ऑडियंसेस को नहीं पता होगा, लेकिन उनको लिए होमवर्क तो है। ये लोग अब खुद जाएंगे, सर्च करेंगे ये व्यक्ति का नाम क्या है। इतना तो कर सकते हैं। आपको लगता है कर पाएंगे आपके?
बिल्कुल करेंगे, अभी तक करके हैं, तीसरे में भी कर देंगे।
मेरे को इस पर थोड़ा डाउट है, बट चलिए शुरू करते हैं इस कहानी को। ये पूरे लेजिट कहानी है।
हम्म।
तो एक किस्सा है, मतलब जस्ट इमेजिन कीजिए कि एक व्यक्ति शेयर बाजार का, वो एक 250 साल पुरानी बैंक, एक व्यक्ति की बात कर रहा हूँ, 250 साल पुरानी बैंक जो 6 लाख करोड़ से ज़्यादा का व्यापार करती है, उसको रातों रात डुबा देती है।
हम्म।
जानने में हैरानी होती है। वेल, ये कहानी शुरू होती है बाहर से। एक व्यक्ति होता है जिसको बहुत ज़्यादा उम्मीदें रहती है अपनी लाइफ से, एम्बिशियस रहता है, उसको बहुत सारी चीज़ें अचीव करनी रहती है, और ये व्यक्ति पहुंच जाता है सिंगापुर। सिंगापुर में उस समय की एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट बैंक में वो अप्लाई करता है, वहाँ पर वो नौकरी करने की कोशिश करता है। नौकरी करते करते उसको दिखता है कि भैया सिंगापुर के जो ट्रेडिंग फर्म है वहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़े अमाउंट में ट्रेडिंग हो रही है, लेकिन because ये नया होता है ना, नए न्यू कमर्स को आप डायरेक्ट तो भेजेंगे नहीं कि भैया तुम बड़े बड़े जाके ट्रेड करो। तो इस व्यक्ति को बोला जाता है काम करो भाई, तुम पहले सीखो, ये डॉक्यूमेंट लिखो, ये सारे साइन वाइन करो, ये सारी चीज़ें करो। तो वो बंदा ये सारी चीज़ें करता है। उसके बाद क्या होता है कि उसका इंप्रेशन अच्छा जमने लगता है, जिसके चक्कर में धीरे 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 वो एडवांस करने लगता है, और एडवांस करते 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 उसको फाइनली ट्रेडिंग फ्लोर में घुसने का मौका मिलता है।
Trading floor.
Trading floor देखिए बेसिकली क्या होता है, अगर हम पुराने ज़माने में जाएं या आज से 20 साल पहले की अगर मैं बात करता हूँ, जैसे आपने स्कैम मूवी में देखा है, स्कैम मूवी में क्या होता है, फ्लोर होता है, लोग चिल्ला चोट करते हैं। तो ये कंसेप्ट एक्चुअली में आया है विदेश से।
अच्छा।
विदेश में यही होता था, पिट बोलते थे, पिट। तो इस पिट में आके सब शोर शराबा करते थे, ये सारी करते थे, ट्रेड करते थे, उंगली दिखाते थे और उसके हिसाब से वो ट्रेड करते थे। अब यहाँ पर क्या हो गया कि ये व्यक्ति को भेजा गया कि भाई तुम वहां पे जाके धीरे धीरे ट्रेडिंग करो, और स्टार्टिंग से इसका नसीब अच्छा था, लक अच्छा था, जिसके चक्कर में इसके कुछ ट्रेड्स अच्छे चल रहे थे, तो इसके इंप्रेशन जमी।
इस बार इसके फाउंडर्स ने, ओनर्स ने बोला कि एक काम करो, तुमको हम परमानेंटली यहाँ पे शिफ्ट कर रहे हैं, तुम जाके यहाँ पर मार्केट में ट्रेड करो सिंगापुर में, तुम्हारे अंदर हम कुछ बंदे भी दे रहे हैं। बंदे मतलब जैसे टीम मैनेजर हो गया, टीम मैनेजर के अंदर तीन चार बंदे दे दिए, बोले तुम जाके यहाँ पे ट्रेड करो। वो बंदे ने शुरू करी ट्रेड। अब इसके साथ क्या होता है, देखिए बैंक्स के पास क्या होता है, एक सिंपल सा आप समझिए, बैंक्स के पास सेविंग्स अकाउंट्स होती हैं। सेविंग्स अकाउंट में आपके और मेरे जैसे लोगों के पैसे पड़े हुए हैं, ठीक है।
हम्म।
अब ये पैसा आप और मैं कभी भी, जैसे लेट्स टेक एन एग्जांपल, आपके अकाउंट में अगर आज पचास करोड़ रुपए हैं तो वो पचास करोड़ रुपए आपको नंबर दिख रहे हैं।
हम्म।
कभी भी आपने ऐसा तो किया नहीं कि वो पूरे पचास करोड़ इन कैश देखेंगे, वो आपको अकाउंट में नंबर दिख रहा है।
हम्म।
तो और कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति मतलब वन इन वन करोड़ व्यक्ति होगा जो पूरा का पूरा कभी एक दिन में निकालता है, कोई नहीं निकालता, करेक्ट, उसमें भी अलग प्रोसेस रहता है। तो बैंक्स क्या करती है, इस पैसे को अलग अलग तरीके से यूटिलाइज करती है। तो यहां पर वो बैंक क्या कर रही थी कि भैया हमारे पास स्पेयर पैसा पड़ा हुआ है, तुम अगर एक रुपए का ट्रेड कर सकते हो उसकी जगह चार रुपए का ट्रेड करो, मतलब एक्स्ट्रा पैसे से वो ट्रेड करो।
हम्म।
वो बंदा ट्रेड करना शुरू करता है, वो करता है फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में। फ्यूचर एंड ऑप्शन है खतरनाक चीज। अब क्या होता है, ट्रेड करते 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 उसके टीम में एक लड़की होती है जिसने कुछ गलत ट्रेड ले लिया होता है, जिसके चक्कर में आठ करोड़ का नुकसान एक लड़की एक दिन में कर देती है। अब भाई ये टेंशन में आ जाते हैं, क्योंकि आपकी अंदर अगर एक लड़की है जिसने आठ करोड़ का नुकसान किया हुआ है तो बॉस तो आपको ही गाली देगा ना, लड़की को थोड़ी बोलेगा।
हम्म।
तो ये आ गया टेंशन में। अब ये दुविधा में पड़ गए, क्या करना है, क्या करना है, क्या करना है। और इसी दुविधा के साथ चलते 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 ये पहुंच गए अकाउंट्स टीम की लड़की के पास। उनके अकाउंट्स टीम में केवल एक लड़की रहती थी। तो इन्हें बोला यार लड़की ने देख लिया, और लड़की चाइनीज़ थी। तो लड़की ने बोला यार क्या हो गया, मतलब तुम इतना टेंशन में क्यों हो? तो बोले यार एक बहुत बड़ा घपला हो गया है। बोले क्या? बोले एक्चुअली में हमारी टीम में एक लड़की है, उसने आठ करोड़ का नुकसान कर दिया।
हम्म।
हमारे पास सेटलमेंट करने के लिए, सेटलमेंट का एक साइकिल होता है, हमारे पास सेटलमेंट करने के लिए पूरा एक महीना बचा हुआ है, लेकिन आज के आज अगर मैं बॉस को बताऊंगा तो वो तो बड़े गुस्सा हो जाएंगे।
हम्म।
तो वो कहती है तुम इसको डेबिट अकाउंट में क्यों नहीं डाल देते? ये बोलते हैं ये क्या नई चीज़ आई है। तो फिर वो चाइनीज़ लड़की एक प्रोसेस बताती है, बोले देखो क्या होता है कि काफ़ी सारे बैंक्स के ट्रांजैक्शंस होते हैं जिसमें से कुछ पैसे बहुत लेट आने वाले रहते हैं, कुछ होते हैं, तो उसके लिए एक डेबिट अकाउंट अलग अलग नाम रहते हैं, वो अकाउंट बनाया जाता है। उस अकाउंट में ये सारे ट्रांजैक्शंस को डाल दिया जाता है और जैसे ही महीने भर बाद वो पेमेंट आ जाता है, डेबिट और क्रेडिट काट के वो जीरो हो जाता है।
हम्म।
तो बेसिकली वो बोल, वो सोचता है कि बोले ये तरीका अच्छा है, मेरे को खुद पे कॉन्फिडेंस है, तो ये आठ करोड़ का नुकसान मैं अभी इसमें लगा देता हूँ और उसके बाद जैसे ही पैसा बनेगा मैं मिनिल कर दूंगा, मंथ के एंड में सेटलमेंट में अपने बॉस को भेज दूंगा कि सर सब कुछ बढ़िया चल रहा है, प्रॉफिट में चल रहे हैं।
हम्म।
तो ये अकाउंट खोलता है, तो लड़की से पूछता है मैं क्या रखूँ इस अकाउंट का नाम? तो बोले, अब लड़की बोलती है मैं क्यों बताऊं भाई, तो बोले आप बताओ तो सही। तो पाँच नाइन रखता है वो, नाइन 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 नाइन, क्योंकि nine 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 numerology का तो मेरे को नहीं पता, बट चाइनीज में उस वो लड़की उनको समझाती है कि इसको कुछ लकी नंबर कहा जाता है।
हम्म।
ये शायद आप बेहतर जानते होंगे, तो मेरे बाद आप इस पर थोड़ा बता सकते हैं, टिप्पणी दे सकते हैं। तो वो नाइन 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 पे अकाउंट बनाते हैं।
और उसके बाद वो आठ करोड़ का डाल देता है। तीन चार दिन में वो पैसा रिकवर हो जाता है और लोग प्रॉफिटेबल आ जाते हैं। इस चीज़ से वो निकल गया। उस महीने, एक महीने के अंदर ही आठ करोड़ नेगेटिव में थे वो लोग और उसी महीने के एंड में चौदह करोड़ के पॉजिटिव में एक ट्रेडर आ गया। आप समझिए, कॉन्फिडेंस बढ़ गया, लेकिन आदत अब बिगड़ गई है,
अगर न्यूमरोलॉजी या फिर एस्ट्रोलॉजी आपको इंटरेस्टिंग लगता है और इसमें आप ऑथेंटिक और डीप नॉलेज गेन करना चाहते
बढ़ गया, लेकिन आदत अब बिगड़ गई है।
शेर के मुंह में खून लग गया। हम्म।
और वो तरीका भी उनने ढूंढ लिया है। अगले बार बड़े सौदे लिए हैं कुछ महीने बाद, इस बार ये बंदे ने खुद ने लिए हैं और इस बार फटका पड़ा है सौ करोड़ का। पर ये जाता है बंदी के पास कि ये डाल दो यार, मैं तो सब निकाल लूंगा। उसको शायद ये नहीं पता था कि अब ये बहुत बड़ा लूप बनने वाला है। वहां पर जो सारे कंपनी वाले यूएस में बैठे हैं, जितने भी टेक्सास में बैठे हैं, उनको लग रहा है यार बंदा क्या बंदा है यार, क्योंकि हर दिन रिपोर्टिंग बोल रहा है सर आज दो करोड़ बने, आज बीस करोड़ बने, आज चालीस करोड़ बने। उसके प्रॉफिट देख देख के पूरे बैंक वाले बोनस बांटे जा रहे हैं एक दूसरे को, तो इसके भी बोनस बढ़ रहे हैं। सारे मैनेजमेंट वाले अरे हमारे पास तो एक ट्रेडर आ गया, वो तो खतरनाक बना रहा है। धीरे धीरे वो नुकसान बढ़ रहा है, दो सौ करोड़ हो रहा है, डेढ़ सौ करोड़। इसने बोला भैया ये अकाउंट चलने दो, ठीक है। महीने दर महीने दर महीने दर, अब ये बैंक ढाई सौ साल पुरानी है, तो पैसे की कमी नहीं है। बाय the way आपको बता दूं, ब्रिटेन की जो रानी था उनका भी अकाउंट इसी बैंक में था, ठीक है। लोगों को गेस करना पड़ेगा इस ट्रेडर का नाम और इस बैंक का नाम, तो मैंने इसलिए ये भी हिंट दे दिया। तो भाई ये सिलसिला चलता रहा। इस बंदे ने फिर से रिकवरी कर ली, शादी ब्याह कर लिया, बढ़िया, अब तो आलीशान है, बोनस पे बोनस मिल रहे हैं, सारी चीज़ें हैं, बट वो अकाउंट नुकसान पे ही चल रहा है। अब इसने धीरे धीरे ये अब इसके नुकसान एक स्कैम का रूप लेने वाली है। स्कैम का रूप कैसे लेने वाली है कि ये अब मंथ एंड में जो इसको रिपोर्ट भेजना रहता है सिंगापुर से, ये फज करके भेजता है।
फज मतलब?
फज इन द सेंस, कोई भी बैंक अकाउंट वाला इस पे इतना भरोसा करते हैं कि वो लोग अकाउंट बैलेंस ही नहीं देखते कि क्लाइंट्स का पैसा उड़ता जा रहा है। ये उन क्लाइंट्स का पैसा यूज करने लग गया जो दस-दस साल, पाँच-पाँच साल तक अपने अकाउंट को छूते ही नहीं है। जैसे होता नहीं है, जैसे मान लीजिए आपके तीन अकाउंट है, दो आपके बहुत एक्टिव ट्रांजेक्शन होगा, एक में पड़ा रहता है पैसा, पड़ा रहता है सेविंग्स का।
सेविंग्स का।
तो इसने पैटर्न देख लिया कि भैया ये लोग तो छूते ही नहीं है, जब तक सोचेंगे तब तक अपन कर करा के कर देंगे। जो दो दो तीन तीन साल तक कोई छू नहीं रहा, उनके पैसे उड़ते जा रहे हैं। बैंक वालों को इतना भरोसा है, अरे भैया तो अपना बंदा बोनस पे बोनस मिल रहा है, लोग सब खुश है, टॉप मैनेजमेंट वाले ये हैं।
ये सिलसिला चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा। एक दिन ये प्रॉफिट पे भी निकल गया। कायदे से इसको रुक जाना चाहिए था, बट एक final nail in the coffin होने वाला। अब क्या हो गया कि एक फाइनल जब उसने सौदा लिया, यह हर जगह पर ना एक र्यूमर फैलने लग गया कि पूरे पिट में एक कोई सीक्रेट ट्रेडर है जो अरबों का धंधा करता है और दिन में सारा मार्केट को हिलाता है। उधर का HARSHAT MEHTA समझ लो आप।
हम्म।
तो बोले भाई कौन है, कौन है, कुछ को डाउट हुआ, भाई तू ही है ना। बोला अरे मैं गरीब इंसान कहाँ करूँगा। अब उस दिन क्या हो गया, उस बंदे ने सौदे लिए, सौदे लिए, सौदे लिए, 300 करोड़ के नुकसान में, ठीक है, 400 करोड़ का नुकसान, 500 करोड़ का नुकसान, 1000 करोड़ का नुकसान, ठीक है। अभी बैंक का नेट फ्लो, मतलब बैंक के पास 12,000 करोड़ है, ठीक है, कितना है, 12,000 करोड़।
बारह हजार करोड़।
इसने 1000 करोड़ तक निपटा दिए। अब इसने सोचा भाई अब मेरे को कोई बड़ा सौदा लेना पड़ेगा इसको रिकवर करने के लिए। तो सारे के सारे अकाउंट के पैसे लगा के उसने पता है क्या किया, उसने टोक्यो मार्केट के सारे शेयर्स इंडेक्स के उठा लिए, इंडेक्स उठा लिया बेसिकली, शेयर्स तो नहीं, इंडेक्स उठा लिया। क्यों? उसने बोला कि ऑलरेडी मार्केट इतना गिरा और कितना गिरेगा, इधर से तो उठना ही है।
हम्म।
अब वो क्या बोलते हैं कि कुछ लोग अपनी किस्मत गधे के कुछ से लिखवा के आते हैं, तो यही चीज इसके साथ हुई थी। वीकेंड आया, वीकेंड में न्यूज़ चैनल्स पे एक खबर आई।
हम्म।
खबर ये आई कि टोक्यो के इतिहास में सबसे बड़ा अर्थक्वेक आ गया है।
और मार्केट।
अब इसकी हालत टाइट। मार्केट खुलते ही जो 1000 करोड़ का नुकसान था वो 6000 करोड़ का है। उधर इसके बॉस लोग सोच रहे कि इस साल और बड़ा बोनस आएगा, उनको पता नहीं बैंक आधे तो पैसे गवा चुकी है। अब ये बंदा क्या करता है, अपनी बीवी को फोन करता है कि भाई साहब आज नहीं तो कल मैं पकड़ा जाऊँगा, चल अपन चलते थाईलैंड। पता नहीं थाईलैंड क्यों जा रहे थे, बट थाईलैंड निकल लिया। ये लोग सब कुछ बोरिया बिस्तर बंद करके फोन फेंक के निकल गए। इनने सोचा इतनी बड़ी बैंक है, रिकवर कर लेगी, निकल जाएगी। पर अगले दिन अखबार में ये लोग क्या पढ़ते हैं कि दुनिया की ये सबसे पुरानी बैंक खत्म हो गई। अब ये सोचा ये कैसे हो गई, अपन ने तो 6000 करोड़ के नुकसान किए, 12000 करोड़ का तो कैपेसिटी था ना उसके पास।
हम्म, हम्म।
मजेदार किस्सा ये है, इन्होंने ऑप्शंस लिए थे और ये ऑप्शंस क्लोज करना भूल गए थे। तो बेसिकली वो 5000 करोड़ तो तब का नुकसान था, पोजीशन तो खुली हुई थी, मार्केट और नीचे जा रहा था, तो वो पूरा का, और इनने सारे क्लाइंट के पैसे लगा दिए थे।
हम्म। हम्म।
तो जब तक ये बाली पहुँचे, थाईलैंड पहुँचे, तब तक तो इनका सारा पैसा गायब, पूरी बैंक बैंकरप्ट हो गई, बड़े-बड़े लोग सड़क पर आ गए। ये बंदे को बाद में अरेस्ट कर लिया करा। एंड एज यूजुअल जैसे कि होता है, जो भी बंदा यूएस में बड़ा स्कैम करता है पकड़ा जाता है, जेल जाता है और उसके बाद वो ऑथर बन जाता है। तो ये बंदा भी ऑथर बन गया, उसके ऊपर मूवी बन गई और उसने बहुत सारा पैसा कमा लिया।
हम्म।
ये बंदा था बड़ा अजीब सा क्रिएशन, लेकिन ये आप लोग जाके चेक कर सकते हैं।
तो जेल नहीं है ये?
जेल गए थे, 4 साल गए थे, उधर ही तो किताब लिखी।
बैंक रिवाइव हुआ?
नहीं, बैंक तो खत्म हो गए, पूरा निपटा ही दिया ना, सारे क्लाइंट का तो पैसा लगा दिया था।
खत्म ही हो गया बैंक।
बैंक सोच रही थी बोनस मिलेगा।
तो ऐसे केसेस में तो क्लाइंट की तो कोई गलती नहीं थी।
क्लाइंट की गलती नहीं थी। देखिए क्या होता है कि चाहे विदेश हो चाहे हमारा देश हो, हमारे इसमें जब तक कुछ एक आध बैंक नहीं निपट जाते हैं, कुछ लोग ऐसे निपट नहीं जाते, तब तक नए रूल्स नहीं आते। इसी के बाद तो स्क्रूटिनी वाले रूल्स आए हैं, ये जो ऑडिट ऑडिट वाली चीज़ें आती हैं, इसलिए तो बैंक्स के ऑडिट्स आने लग गए कि भाई पता तो चले कहाँ पे पैसा लगा रहे हैं, इससे पहले पता ही नहीं चलते थे।
हम्म।
तो ये तो था एक पुराना किस्सा, एक नया किस्सा भी आप, आप चाहेंगे तो मैं बताता हूँ लोगों को, उसमें तो मैं नाम बता देता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये बंदा है बिल हुआंग करके, बिल हुआंग, ठीक है।
Hi friends, I am Arvind Sood, Numerology and Vastu coach. I am going to conduct free 2 days live workshop on numerology and Vastu, where I will teach you lot of learnings about numerology and Vastu. Interested? Click the button below, mark the date and register yourself immediately. Thank you very much. Good luck.
आप बिलीव करोगे एक ट्रेडर जो लिक्विडिटी में इलॉन मस्क से भी ज्यादा रईस था,
हम्म। कब की बात है ये?
आज से दो साल पहले की बात है, दो साल पहले वो इलॉन मस्क से ज्यादा रईस था। बोलोगे अरे क्या बात कर रहा है, मैं लिक्विडिटी की बात कर रहा हूँ। इलॉन मस्क की अगर बात करते हैं तो उसका 95% अटैच्ड है उसके शेयर वैल्यू के साथ, तो वो लिक्विड नहीं होता है। लिक्विड और लिक्विड में लोगों को अगर समझा दूं, जो आप वर्ड देखते हो नेटवर्थ है ना, ये बहुत मिसलीडिंग है। नेटवर्थ जब आप कंपनी के शेयर होल्ड करते हो वो भी आपकी नेटवर्थ है, लेकिन कल को अगर वो कौड़ियों के भाव में बिकने लग जाए तो वो किसी वैल्यू की नहीं है। उदाहरण के तौर पर बाईजूस एक ऐसी कंपनी थी जिसका पीक वैल्यूएशन था बाईस बिलियन डॉलर। इसका मतलब ये नहीं था कि बाईजू के ओनर के पास बाईस बिलियन डॉलर है, और आज जब हम बात कर रहे हैं as of now when we talk, वो साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर है, समझ रहे हो। तो इसी तरीके से नेटवर्थ इलॉन मस्क की ज्यादा थी, लेकिन इसके पास थे तीस billion dollar liquid. तीस बिलियन डॉलर कमेंट्स में आप जीरोस काउंट करके आईएनआर में कन्वर्ट करके बताइए कितने होते हैं, क्योंकि मुझसे भी नहीं हो रहा है अभी तो। तो अब यहाँ पे किस्सा शुरू करते हैं इस बिल हुआंग के। तो बिल हुआंग के माता पिता, तो इनके पिताजी ना वो चर्च में जो फादर होते हैं, पास्टर फादर जो भी बोलते हैं, तो वो थे, ठीक है। और इनकी माताजी भी थोड़ी रिलीजियस थी, लेकिन वो वर्क करती थी। पापा ने गरीबी देखी हुई थी, तो इन्होंने भी बचपन से गरीबी देखी हुई है कि यार घर पे खाने पीने के लिए नहीं रहता। तो इन्होंने एक चीज़ देख ली थी कि भाई गरीबी तभी दूर होगी जब पैसा आएगा और पावर आएगा। तो इन्होंने अपने दिमाग में लक्ष्य बना लिया था, पैसा और power is something which I need to strive for. तो ये बंदा मेहनत करता है, मेहनत करता है, मेहनत करता है, और उसके बाद वो बड़े से बड़े इंस्टीट्यूट में यूएस में पढ़ने जाता है, क्योंकि आपको, आपने सुना होगा US dream, the great American dream ये कहा जाता है। तो ये भी व्यक्ति जाते हैं। अब पढ़ने के बाद इनका फाइनेंस में बड़ी रुचि होती है। तो एक जूलियन करके हैं, जूलियन करके एक बंदे हैं जो निकालते हैं कब्स, कब्स जिसे टाइगर के बोलते हैं ना, कब्स होते हैं, तो उनका टाइगर फंड है, टाइगर के बच्चे, एग्जैक्टली।
हम्म। टाइगर के बच्चे।
तो टा-, इनका टाइगर का फंड है, टाइगर फंड इनकी कंपनी का नाम था जूलियन जी का।
ओके।
और ऐसा माना जाता है कि एज ऑफ now, तो बाय the way ये क्विक फैक्ट आपके दर्शकों के लिए बता देते हैं, काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता कि टाइगर फंड के ओनर जूलियन के ही ट्वेंटी मेंटीज हैं जो आज दुनिया के सबसे बड़े फंड्स चलाते हैं।
Hedge funds.
Hedge funds चलाते हैं। एग्जैक्टली एक ही व्यक्ति के सारे मेंटीज है। आप सोचिए मतलब वो बंदा क्या ट्रेनिंग दिया होगा सबको। ये बिल हुआंग भी उनका एक मेंटी था वैसे।
हम्म।
ठीक, गलतियां हो जाती हैं, सारे शिष्य एकदम ब्रिलियंट तो होंगे नहीं, थोड़ा बहुत वो हो गया। तो बिल हुआंग इनके बने, तो बिल हुआंग से ये इतने इंप्रेस हो गए। तो बिल हुआंग क्योंकि इनका साउथ एशियन थे, तो इनको ना साउथ एशिया का मार्केट दिया गया कि भाई एक साउथ एशियन फंड खोलते हैं, आप उस पर जाके ट्रेड करो। बोले बिल्कुल करेंगे। अब भाई ये साउथ एशियन का ट्रेड करते करते इनके ऊपर थोड़े इनसाइडर ट्रेडिंग के चार्जेस लग गए कि भाई ये इन्फॉर्मेशन को इधर से उधर करके इन्होंने थोड़े रिगिंग करी, तो इन पे पेनल्टी वेनल्टी लगी और इनको रोका गया, उनकी वो वाली कंपनी बंद हो गई। लेकिन जूलियन जी को अभी भी इन पे भरोसा था कि ये कुछ तो कर सकते हैं। तो इन्होंने इनको बोला एक काम करो यार, तुम पूरी तरीके से ना सिंगापुर का मार्केट देखो, मैं तुम्हारे लिए एक अलग सा हमारी कंपनी के अंडर साउथ एशियन फंड बना के देता हूँ। बोले ठीक है गुरुजी, आप बोल रहे हैं तो बिल्कुल बना के दीजिए। तो उन्होंने अपना एक दूसरा फंड बनाया। अब इस फंड में इन्होंने खतरनाक ट्रेडिंग करनी शुरू करी। ठीक है, एक समय पे इसके पीक टाइम पे 4 लाख करोड़ तक की ट्रेडिंग यहाँ पर होती थी। 4 लाख करोड़ की ट्रेडिंग जो होती थी उसमें एक गलती कर दी इनने एक समय पे। पहले एक बार इनसाइडर ट्रेडिंग करी थी, दूसरी बार क्या हो गया, आपने एक कंपनी सुनी है वॉक्सवैगन, वॉक्सवैगन। अच्छा 2008 की हमने बात करी थी, आज से दो पॉडकास्ट पहले, एक दो किसी पॉडकास्ट में हमने बात करी है। जैसे 2008 में क्या था, तो लेमन ब्रदर क्राइसिस के टाइम पे हमने बात करी थी कि पूरा मार्केट गिर रहा था, सब जगह लहू लुहान हो गया था।
लेमन ब्रदर क्राइसिस.
उस समय पे किसी भी ट्रेडर के लिए सबसे बढ़िया क्या होता कि बेच के निकल जाओ। तो इस व्यक्ति ने वोक्सवैगन को देखा, बोला यार इससे बढ़िया और क्या होगा, इसको बेचता हूँ, वैसे भी कहाँ बचने वाली है, पूरी दुनिया खत्म ही हो रही है, यूएस मार्केट खत्म हो रहा है, इसको भी बेचते रहते हैं। तो इन्होंने बेचना शुरू किया। इनको पता ही नहीं था कि वोक्सवैगन अपने इतिहास की सबसे बड़ी डील उसी टाइम पे करने वाली है, और वोक्सवैगन ने करा उस टाइम पे इतिहास की सबसे बड़ी डील।
हम्म। अभी बेच के निकल गए।
ये बेचे जा रहे, बेचे जा रहे, बेचे जा रहे, शॉर्ट सेलर बन गए हैं, खरीदना तो पड़ेगा। इनके बेचने के बाद वो 5 गुना बढ़ गई,
ओह, लॉस हो गया।
लॉस क्या खत्म हो गई कंपनी। इन्वेस्टर्स ने बोला भाई जब तेरे को साउथ एशियन कंपनीज को देखने बोला था तो तू क्यों यूएस कंपनीज देख रहा है, क्यों अपनी ज़्यादा हेकड़ी चला रहा है, क्यों जब ये भी खत्म हो गया।
डेढ़ साल नहीं बढ़ना है।
लेकिन क्या होता है, कुछ लोगों का कमबैक होता है, है ना, कुछ का नहीं हो पाता है, कुछ का होता है, किसका नहीं हो पाता वो लोग कमेंट्स में बता देंगे।
हम्म।
तो इस बंदे ने कमबैक करा, आप बिलीव नहीं करोगे क्या सॉलिड कमबैक किया। 2012 के बाद से 7 साल में 1400 करोड़ से इन्होंने बनाए 1,40,000 करोड़।
ट्रेडिंग से।
अब आप बोलोगे कैसे, जानने के लिए तो इच्छुक होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
सिंपल सी बात है, देखिए क्या है, इन्होंने अब ट्रेड करना शुरू किया स्वैप्स। पर स्वैप समझाने से पहले एक कंसेप्ट मैं बताना चाहूंगा, बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। वेल क्या होती है आपने पता है?
हम्म हम्म।
बड़ी वाली जो वेल होती, सबसे बड़ी मछली है ना।
बड़ी है, सबसे बड़ी मछली। हम्म।
और आपने देखा होगा कि वेल ऐसी नहीं है कि घूमते घूमते ये देखो वेल घूम रही है, वेल घूम रही है, ये आपको नहीं दिखेगी, बहुत रेयर आपको दिखती है। तो वीडियोस में चलिए आप लोग देख ले रहे हैं, बहुत रेयर दिखती है, बट वो समुद्र के अंदर जा रही सबसे बड़ी है, वो बोलती है ना साइंस में तो हमने पढ़ा सबसे बड़ी चीज है।
हम्म। करेक्ट।
तो ये शेयर मार्केट में भी होते हैं वेल।
वेल वो चीज होती है जो पूरे बाजार को कंट्रोल कर रही है, लेकिन आसपास के किसी को कानो कान खबर नहीं है।
बुल और बेयर सुना था, वेल भी है, शार्क भी होते हैं।
वेल भी है, शार्क अगले पार्ट में बताएंगे। अगर बीस हजार लाइक आ गए तो हम बिल्कुल इस चीज को बताएंगे। आप आपके ऑडियंस को एक बार बोल दीजिए।
अरे वो कहने की जरूरत नहीं है, आपका बीस हजार तो डन है।
चलिए बिल्कुल बिल्कुल देखते हैं। तो वेल में क्या हुआ कि ये बिल हुआंग एक वेल थे। कैसे? तो एक स्वैप्स करके एक टूल होता है। स्वैप्स में क्या होता है, let's take an example, Arun ji के पास हजार करोड़ है, लेट्स से क्या है ही, तो अगर हजार करोड़ है, <laughs> ज्यादा है, ठीक है, कम बोल दिया है, तो मान लीजिए अरुण जी के पास है हजार करोड़।
हाँ है, है, सही कह।
अब हजार करोड़ ऑब्वियसली इतना बड़ा इंसान है तो हजार करोड़ ऐसे तो नहीं डालने वाले। तो अरुण जी क्या करेंगे कि एक काम करते हैं कि ये हजार करोड़ को मैं किसी के थ्रू इन्वेस्ट करता हूँ, ठीक है।
हम्म।
तो अरुण जी क्या करेंगे, किसी इन्वेस्टमेंट बैंक के पास जाएंगे, वो बोलेंगे गोल्डमैन सैक्स को बोलेंगे कि यार ये गोल्डमैन सैक्स, और एक के पास तो जाएंगे नहीं। देखो कोई भी बड़ा आदमी कभी भी सारा पैसा एक जगह पे नहीं लगाता है, वो तो एक आम आदमी रहता है जो सारा पैसा जमा पूंजी एक ही जमीन पे लगा देगा, एक ही स्टॉक पे लगा देगा, एक ही म्यूचुअल फंड पे लगा देगा। ये गलती सिर्फ एक आम आदमी करता है, बड़ा आदमी नहीं करता। तो वो हजार करोड़ को बोलेगा कि एक काम करता हूँ, दो सौ करोड़ गोल्डमैन सैक्स को देता हूँ, दो सौ करोड़ जेपी मॉर्गन को दूंगा, दो सौ करोड़ मेरिल लिंच को दूंगा, दो सौ करोड़ क्रेडिट सुइस को दूंगा, दो सौ करोड़ इनको दूंगा, ऐसे करके वो बांट लेगा। और उनको क्या बोलेगा कि भाई मेरे नाम पे स्वैप्स ले लो, ठीक है। स्वैप्स की खासियत ये है कि अब आपके बिहाफ पे गोल्डमैन सैक्स वो सारे स्टॉक्स उठाएंगे, सारी चीजें उठाएंगे, लेकिन आपका नाम कहीं पर भी बाहर नहीं आएगा। आपका नाम सिर्फ गोल्डमैन की टॉप मैनेजमेंट को पता है कि अच्छा बिल हुआंग कर रहा है ये वाली चीजें। मार्केट में किसी को नहीं पता लगेगा। मार्केट में क्या लगेगा, गोल्डमैन सैक्स ने इन्वेस्ट किया है, मेरिल लिंच ने इन्वेस्ट किया है। बाय द वे आज के समय पे भी बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस का पैसा ऐसे ही होता है। हमारे देश का भी सारा, बहुत सारा पैसा केमन आइलैंड से घूम के ये गोल्डमैन सैक्स से और ये जो भी है कहाँ कहाँ से, अब नाम नहीं पता, वहां से आता है।
तो ये जहाँ इन्वेस्ट करेंगे गोल्डमैन सैक्स मतलब डिसाइड करता है या विल बैंक?
नहीं, ये हम डिसाइड करते हैं।
ओके, कि मैं उनको बताऊंगा यहाँ कर दो।
तो जैसे, हाँ बिल्कुल, जैसे इसको बहुत ही सरल उदाहरण से बोलूं, आप गए गोल्डमैन सैक्स को दो सौ करोड़ दिए, आप बोलोगे कि भैया एक्स वाई जेड ये वाले शेयरों पे इतना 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 क्वांटिटी एक महीने के अंदर हमको धीरे धीरे करके उठाओ।
हम्म।
जो बेस्ट ऑब्वियसली इनके इतना बड़ा अकाउंट दोगे तो कुछ तो फायदा देना पड़ेगा। सामने वाला आपको इन्फॉर्मेशन देगा, एडवांस इन्फॉर्मेशन, सामने वाला आपको बेस्ट प्राइस देगा। जैसे मान लो आप दो सौ रुपये में खरीदने वाले, रुक जाओ सर एक सौ साठ का भाव आने वाला है एक महीने के अंदर, तो ये इस तरह का बार्टर सिस्टम हो जाएगा।
करेक्ट।
वरना आप दो सौ करोड़ उसको क्यों दोगे? आप बोलोगे ना कि कंपटीशन तो हर जगह है, बोले मैं मेरिल लिंच को दूं, इसको दूं, इस तरह से जनाब ने दिया। अब देखो फाइनेंस की बात यह है ना, जब सब कुछ अच्छा चलता है किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं दिखती है, और जैसे ही थोड़ा सा नींव हिलने लगता है ना, अचानक से याद आता है अरे भाई गलतियां तो करी हुई हैं। तो ये व्यक्ति ने ये स्वैप्स के चक्कर में, स्वैप्स में एक फायदा क्या होता है कि आपको लेवरेज ज्यादा मिलने लग जाता है।
हम्म।
तो ये दो सौ करोड़ के जगह पे इधर फायदा इनको इन्फॉर्मेशन नहीं, इनको दो सौ करोड़ की जगह आठ सौ करोड़ तक का इन्वेस्ट करने मिल रहा था। और दूसरा फायदा क्या हो रहा था, ये क्या कर रहे थे कि लेट्स से इन्होंने, आपने दो सौ करोड़ गोल्डमैन सैक्स से लिए, आपने वहां से स्वैप्स ले लिए।
ये स्वैप्स को जाके फिर कहीं और पे कोलैटरल रख के और वहां से स्टॉक्स उठाते थे। ये कोलैटरल पे कोलैटरल कोलैटरल पे, मतलब इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर कर करके घुमा रहे थे, और ऐसे करके इनने ये 1400 करोड़ को पहले बना दिया इतना। अब इनके साथ होने वाली एक बहुत बड़ी गलती, ठीक है, ये अब लिक्विड में 30 बिलियन डॉलर प्लस हो चुके हैं।
हम्म।
30 बिलियन डॉलर लिक्विड में, मतलब अगर कल के कल इनने डिसाइड किया कि भैया बस अब मेरे को रिटायरमेंट लेना है, तो इनके अकाउंट में कितने रुपए होंगे कमेंट्स में बताइएगा, ठीक है। तो ये व्यक्ति बिल्कुल सही। अब।